आपने दाइक जोर्सिस मौफ एमिली रोज फिल्म देखी होगी क्या आप जानते हैं ये रियल फिनॉमिना पर बेस थी इस फिल्म में दिखाए गए द्रिश से अधिक दरावने थे पर मैं बता दू कि जिस लड़की के साथ ये बीती थी ये कहीं उससे ज़्यादा दरावनी थी सन 2005 में 23 साल की जर्मन लड़की की जिन्दगी पर अधारित एक फिल्म आई थी दाइक जोर्सिसम आफ एमिली रोज फिल्म बहुत खतरनाक और डरावनी थी इस फिल्म को देखकर ब्राजील में तो एक महिला अपने आपको ही मारने लगी दरसल उसने लेट नाइट सो देखने के बाद ऐसी हरकत की आपको बता दें उस दौरान फिल्म देखने वालों को ये अंदाज नहीं हुआ होगा कि जो फिल्म को वो सिनेमा हौल में देखकर डर रहे हैं वो असल जिन्दगी में किसी के साथ घट चुकी है ये फिल्म जर्मन की एक लड़की के जिन्दगी पर बनी थी इस लड़की को देखकर कई पादरियों ने दावा किया था कि उस लड़की के सरीर में कई सैतानी आत्माओं का कबजा है और इन्हीं आत्माओं को भगाने के चक्कर में लड़की की मौत तक हो गई उस पर सुल नाम एनालियेस मिसेल था जर्मन में रहने वाली यह लड़की एक कैथोलिक क्रिशियन से बिलॉंग करती थी एक बार एनालियेस क्लास में ही बेहोस हो गई थी उसके साथियों ने बताया कि उसी रात मिसेल अचानक बिस्कर से उठी उसके बाड़ी में भारीपन महसूस हो रह कि उसे डॉक्तर के पास तक ले जाया गया लेकिन डॉक्तर भी पता नहीं लगा पाए कि आखिर हुआ क्या है कुछी दिनों बाद मिसेल को टीवी हो गया जिसके लिए मिसेल को हॉस्पिटल में एडमिट करा दिया गया उसकी हालत और खराब हो गई इन परिस्तितियों के बाबजूद भी मिसेल ने अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी की और कॉलेज में दाकिला भी ली वक्त बीतने के साथ ही मिसेल की हालत और बुरी हो रही थी अब पूजा के वक्त दरावनी चीजें दिखना मिसेल ने डॉक्तरों से इलाज जारी रखने के साथ साथ अपने स सेहत के बारे में पादरी से भी पूछने लगी बिगड़ते हालत के बीच उसने कीड़े मकोड़े और कोईले तक खाना शुरू कर दिये थे अब हालत इतनी बिगड़ चुकी थी कि उसने फर्स से अपने ही यूरीन को पीने लगी थी वो क्रॉस और पवित्र चीजों से डरत प्रिश्ट इस प्रक्रिया के दौरान मिसेल पर छे सैतान होने का दावा किया मिसेल को अब चैन से बांध कर रखा जाने लगा उसकी तवेत लगतार बिगड़ती जा रही थी आखिरकार 1976 में मिसेल की मौत हो गई रिपोर्ट में सामने आया कि मिसेल के दाठ तूट चुके थे और पूरे सरीर में चोट के निजान थे प्रिश्ट ने बताया कि उसे लगता है कोई क्रॉस चीज से बांध कर रखा गया है लेकिन कोर्ट ने इसे हत्या का मामला करार दिया आखिरकार 1978 में मिसेल के पैरेंट्स और दोनों प्रिश्ट को अत्या के जुर्म में जेल की सजा तक सुनाई दी गई